आज हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के पांच प्रसिद्ध मंदिरों के बारे में जो यहाँ काफी प्रसिद्ध है। तो आइए शुरू करते हैं। भोजेश्वर मंदिर मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से लगभग 30 किलोमीटर दूर स्थित भोजपुर नामक गांव में बना एक मंदिर है। इसे भोजपुर मंदिर भी कहते हैं। यह मंदिर बेतवा नदी के तट पर विंध्य पर्वतमालाओं के मध्य एक पहाड़ी पर स्थित है। मंदिर का निर्माण एवं इसके शिवलिंग की स्थापना धार के प्रसिद्ध परमार राजा भोज ने करवाई थी। भोपाल में बिरला मंदिर के नाम से विख्यात लक्ष्मी नारायण मंदिर मंदिर भोपाल के मालवीय नगर क्षेत्र में अरेरा पहाड़ियों के निकट बनी झील के दक्षिण में स्थित है। मंदिर के निकट ही एक संग्रहालय बना हुआ है जिसमें मध्य प्रदेश के रायसेन, सीहोर, मंदसौर और शहडोल आदि जगहों से लाई गई मूर्तियां रखी गई हैं। गुफा मंदिर भोपाल के प्रमुख पर्यटन स्थलों के शीर्ष में सम्मिलित है तथा शहर के केंद्र से लगभग पाँच किलोमीटर की दूरी पर लाल घाटी नामक स्थान पर स्थित है और यात्रियों व दर्शकों के मध्य आकर्षण का केंद्र है। गुफा मंदिर की खोज वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में श्री महंत नारायण दास जी त्यागी द्वारा की गई थी। शहर के सबसे ऊंचे स्थानों में से एक मनुआ भान टेकरी एक बेहद ही पवित्र स्थल है। यह एक जैन मंदिर है। इस मंदिर को महावीर गिरी के रूप में भी जाना जाता है। इस टेकरी से पूरे भोपाल शहर का मनोरम दृश्य दिखाई देता है। इस मंदिर दर्शन के लिए देश ही नहीं बल्कि विदेशी सैलानी भी आते रहते हैं। इस मंदिर तक सड्डिचक या रोपवे के भी माध्यम से पहुंचा जा सकता ही। भोपाल का महालक्ष्मी मंदिर ईशावास्यम श्रद्धालुओं की आस्था का केंद्र है। नेहरू नगर के करुणाधाम आश्रम में बने इस मंदिर का निर्माण षटकोण आकार में किया गया, जो मानव शरीर में मेरुदंड से लेकर ब्रह्मरंध्र तक कुल सात चक्रों के आधार पर किया गया है, जिनसे ईश्वरीय ऊर्जा का संचालन होता है।